Hey guys, welcome to StudyIQ। और इस वीडियो में हम लोग countries of the world series को आगे कंटिन्यू करेंगे और इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं Myanmar के बारे में। So obviously a lot to know, a lot to discuss as always, but before we begin, UPSC 2020 की तैयारी आप घर बैठे या कहीं भी कर सकते हैं with our pen drive courses, जिन्हें आप परचेज कर सकते हैं studiiq.com से, और you can call this number for more information. सबसे पहली बात, Myanmar है कहाँ पर, मैप में देख लेते हैं। यहाँ पे आप देख सकते हैं ये है हमारा प्यारा भारत और यहाँ पे मैंने आपके लिए मार्क कर रखा है क्रिम्सन कलर में Myanmar. एक बार मैं आपको ज़रा इसको बड़े मैप पे दिखा देता हूँ। सो यहाँ पे आप देख पा रहे हैं ये है Myanmar. Myanmar एक तरीके से एक कनेक्टिंग ब्रिज का काम करता है बिटवीन इंडिया और चाइना। Myanmar चाइना के साथ एक बहुत ही बड़ी बॉर्डर शेयर करता है यहाँ पर, और साथ ही साथ इंडिया की जो नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट्स हैं उनके साथ भी बहुत ही बड़ी बॉर्डर शेयर करता है। Myanmar अपने आप में काफ़ी बड़ा कंट्री है, आप अगर देखेंगे यहाँ पे काफ़ी बड़ा साइज़ है इसका, मगर आबादी यहाँ पर काफ़ी हद तक कम है, मतलब कि पॉपुलेशन डेंसिटी आपको यहाँ पे काफ़ी हद तक कम मिलेगी। बांग्लादेश जो Myanmar से काफ़ी छोटा है साइज़ में, बांग्लादेश की आबादी है 16 करोड़, वेयरएज Myanmar की आबादी है बस 5 करोड़। सबसे इंपॉर्टेंट बात Myanmar की ये है कि Myanmar एक आसियान देश है, Association of South East Asian Countries. तो Myanmar की जो ज्योग्राफिकल लोकेशन है वो क्या है? South East Asia. India, Pakistan, Nepal, Sri Lanka ये सब आते हैं साउथ एशिया में। ईस्ट एशिया में साउथ कोरिया, जापान, चाइना ये सब आ गए, और साउथ ईस्ट एशिया में Myanmar के साथ Laos, Thailand, Vietnam, Cambodia, the Philippines, Malaysia, Singapore, Indonesia ये सब आती हैं। नाउ एक चीज़ को लेकर बहुत लोग कंफ्यूज होते हैं, वो ये है कि इसका नाम क्या है, Myanmar या फिर बर्मा, सही नाम क्या होना चाहिए। देखिए, एक टाइम पे ये बर्मा था, बाद में ऑफिशियली इस देश ने अपना नाम चेंज करके Myanmar कर दिया था। देखो, ऑफिशियली आज के समय पेपर में ये देश है Myanmar, और ये चेंज आया था 1989 में। 1989 में क्या हुआ कि Myanmar की जो रूलिंग मिलिट्री है, एक और बात यहाँ पे मैं मेंशन कर दूँ बाद में और इसको क्लियरली बताऊंगा। आप अगर इस रीजन को देखें, ये जो पूरा रीजन है साउथ एशिया और साउथ ईस्ट एशिया, वहाँ पे आपको प्राइमरली दो देश मिलेंगे जहाँ पर मिलिट्री का एक बहुत ही ज़्यादा यूनिक रोल है सिविलियन गवर्नमेंट को चलाने में। एक है पाकिस्तान और दूसरा है Myanmar. दोनों ही कंट्रीज़ में आप देखोगे लिखा हुआ है कि डेमोक्रेटिक कंट्री है, रिपब्लिक है एंड सो ऑन, मगर पीछे से जो पावर होल्ड करती है वो सिर्फ और सिर्फ मिलिट्री है, सिर्फ वहाँ पे आर्मी है in Myanmar and in Pakistan. इसके ऑफ कोर्स काफ़ी नुकसान भी होते हैं। मिलिट्री ज़्यादातर जो बजट है उसका बहुत बड़ा चंक निकाल लेती है अपने लिए, और इससे करप्शन भी बहुत हाई लेवल का होता है। तो 1989 में क्या हुआ कि उस वक्त की जो रूलिंग मिलिट्री गवर्नमेंट थी Myanmar की, उन्होंने डिसाइड किया कि वो लोग अपना नाम, अपने देश का नाम बर्मा से चेंज करके Myanmar कर देंगे। और ना सिर्फ ये चेंज आया, इसके साथ साथ बहुत सारे और जो शहर हैं Myanmar में, जैसे कि रंगून, इसका नाम चेंज कर दिया गया, अब ये यंगून बन गया। उसके अलावा और भी बहुत सारी जो लोकेशंस हैं Myanmar में उनका नाम चेंज कर दिया गया। ये प्राइमरली किया गया था कंट्री को एक सेंस ऑफ आइडेंटिटी देने के लिए, जो उनका कॉलोनियल पास्ट था उससे हटने के लिए। Myanmar में आप एक चीज़ नोटिस करोगे, ये अपनी आइडेंटिटी को लेकर बहुत ज़्यादा प्राउड फील करते हैं और उसके अलावा ये अपने कॉलोनियल पास्ट की तरफ ज़रा देखते नहीं हैं। जो इन पे हुकूमत की थी ब्रिटेन ने, उसको ये ज़्यादा याद रखते नहीं हैं। ये काफ़ी हद तक उस हिस्ट्री को मिटाने की भी कोशिश करते हैं काफ़ी बार। तो जब 1989 में ऑफिशियली इसका नाम चेंज हुआ फ्रॉम बर्मा टू Myanmar, एक रीज़न ये दिया गया कि देखिए पहली बात तो इससे एक नेशनल इंटेग्रिटी आती है, क्योंकि बर्मा एक बेसिकली जो एथनिसिटी है इस रीजन में उसके नाम पे ये नाम रखा गया था। बर्मीस लोग जो है Myanmar में, जो करीब 40 से लेकर 50% के आसपास है, उनके नाम पे ये रखा गया। मगर ऑफ कोर्स यहाँ पे बहुत सारी और एथनिसिटीज़ भी हैं, तो उनको इंक्लूड करने के लिए एक दूसरा नाम सोचा गया और वो था Myanmar. Now अगर ब्रिटिश रूल की अगर हम बात करें तो ब्रिटिश रूल का एक बहुत ही गहरा इम्पैक्ट है Myanmar में। ब्रिटिश रूल अगर हम बर्मा कहें, उस वक्त बर्मा ही था। ब्रिटिश रूल बर्मा में शुरू हुआ 1824 में और ख़त्म हुआ 1948 में। और इस बीच एक ऐसा समय भी आया था जब बर्मा को इंडिया से जोड़ दिया गया था। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं ये ब्रिटिश एम्पायर सब कॉन्टिनेंट में अपने ज़ेनिथ पर है। यहाँ पे पाकिस्तान और यहाँ पे बांग्लादेश और Myanmar, ये सारा रीजन, श्रीलंका, ये सब ब्रिटिश इंडिया की प्रोविंसेस थी। ब्रिटिशर्स ने बर्मा को इंडिया से अलग किया था 1937 में। रीज़न क्या था? देखिए रीज़न यहाँ पर यह था कि जिस तरीके से इंडिपेंडेंस की मूवमेंट इंडिया में स्ट्रांग हो रही थी, उसी तरीके से इस रीजन में बर्मा में भी बहुत से लोग इंडिपेंडेंस चाहते थे और कहीं ना कहीं जो इंडियन इंडिपेंडेंस एक्टिविस्ट थे उन्होंने बर्मा के लोगों के साथ भी काम करना स्टार्ट कर दिया था। तो ब्रिटेन को यहाँ पे दिख गया था कि एक मास अपराइजिंग हो सकती है, तो इसको कुछ हद तक रोकने के लिए और बर्मा को यहाँ पे बचाने के लिए उन्होंने बर्मा को एक सेपरेट कंट्री डिक्लेयर कर दिया। ऑफ कोर्स बर्मा को आज़ादी नहीं मिली थी, वो तभी ब्रिटिश एम्पायर के अंडर था, बस ऑल टुगेदर वो इंडिया से अलग हो चुका था ताकि दोनों की जो आज़ादी की मूवमेंट है वो इकट्ठा आगे ना बढ़े। उस सब के अलावा देखिए यहाँ पे कुछ एडमिनिस्ट्रेटिव रीजंस भी थे, मगर ये सब करने के बावजूद ब्रिटेन ना इंडिया को रोक पाया ना Myanmar को रोक पाया। इवेंचुअली इंडिया को आज़ादी मिली 15 अगस्त 1947 को और Myanmar को भी आज़ादी मिल गई 1948 को, और इनका जो इंडिपेंडेंस डे की डेट है वो है 4 जनवरी। मगर यहाँ पे एक बहुत ही इंटरेस्टिंग बात है, देखो 1947 में इंडिया पाकिस्तान आज़ाद हो गए और 1948 में Myanmar आज़ाद हुआ, मगर तब भी Myanmar ने कभी भी कॉमनवेल्थ को ज्वाइन नहीं किया। कॉमनवेल्थ के बारे में आपको पता होगा, एक ग्रुप है उन कंट्रीज़ का जो एक समय ब्रिटिश एम्पायर का पार्ट थे। नाउ आज के समय बहुत सी कंट्रीज़ हैं जो एक टाइम पे ब्रिटिश एम्पायर का पार्ट थी, मगर आज के समय कॉमनवेल्थ का पार्ट नहीं है और उनमें है Myanmar. Myanmar के लोग एज I said earlier अपने कॉलोनियल इतिहास को भुला देना चाहते हैं। वो कहीं से भी अपने आप को एसोसिएट नहीं करना चाहते उस बहुत ही डार्क एरा से। तो Myanmar ने कभी कॉमनवेल्थ ज्वाइन नहीं किया, ना इन्होंने कभी कॉमनवेल्थ गेम्स में पार्टिसिपेट किया है। ऑफ कोर्स इंडिया में भी बहुत सारे लोग ये मानते हैं कि हम लोगों ने कॉमनवेल्थ ज्वाइन क्यों कर रखा है, इससे बेसिकली हम खुद को याद दिलाते हैं कि हम ब्रिटेन के गुलाम थे एक टाइम पे। तो अगेन ये काफ़ी कंट्रोवर्शियल टॉपिक है, इसके कुछ बेनिफिट्स भी हैं, कुछ नुकसान भी हैं। Now Myanmar की अगर हम ज्योग्राफी की बात करें तो ज्योग्राफिकली बहुत ही ज़्यादा क्रूशल एरिया में है Myanmar. ये बहुत सी इंपॉर्टेंट कंट्रीज़ के साथ अपनी लैंड बॉर्डर शेयर करता है, जैसे कि बांग्लादेश, चाइना, इंडिया, लाओस और थाईलैंड। टोटल जो लैंड एरिया है Myanmar का काफ़ी बड़ा है। It is 6,76,578 square kilometres. इनकी एक कोस्ट लाइन भी है करीब 1200 मील की। और जो हाईएस्ट पॉइंट है Myanmar का वो है हकाकाबो राजी। ये अपने आप में इनका जो माउंटेनियस रीजन है वहाँ पे सबसे ऊंची जगह है। यहाँ पे आप देखोगे ये जो Myanmar का नॉर्दर्न पार्ट है ना, यहाँ पे आपको काफ़ी माउंटेन्स मिलेंगे। तो यहाँ पे है राजी। राजी की हाइट है 5881 मीटर्स, फीट में आप कह सकते हैं करीब 19,295 फीट। और ये आपके सामने कुछ फोटोज़ हैं। जी बिल्कुल ये Myanmar है। वैसे आप अगर देखेंगे इसको लगता है कि कुछ ये हिमालयस का पार्ट है, मगर Myanmar में भी आपको इस टाइप के माउंटेन्स मिलेंगे। और जहाँ तक लैंड एरिया की बात थी तो देखिए Myanmar एक काफ़ी बड़ा कंट्री है। अगर हम एशिया में जो लार्जेस्ट कंट्रीज़ हैं उसकी लिस्ट देखें तो नंबर 1 पे है रशिया। रशिया ऑफ कोर्स यूरोप में भी है, एशिया में भी है। अगर जो इनका एशियन पार्ट है उस सिर्फ उसको ही काउंट करें तब भी रशिया एशिया की सबसे बड़ी कंट्री है और दुनिया की भी सबसे बड़ी कंट्री है। चाइना यहाँ पे नंबर 2 पे है, फिर नंबर 3 पे है इंडिया, फिर उसके बाद नंबर 5 पे सऊदी अरेबिया, नंबर 6 पे है ईरान, नंबर 9 पे है पाकिस्तान। जी हाँ, इंडोनेशिया साइज़ में पाकिस्तान से बड़ा है, मंगोलिया भी काफ़ी हद तक बड़ा है। और फिर नंबर 10 पे है टर्की, और टर्की के बिल्कुल पीछे आपको यहाँ पर मिलेगा Myanmar. तो Myanmar साइज़ में अफगानिस्तान, यमन, थाईलैंड, तुर्कमेनिस्तान से बड़ा है। इवन ऑफ कोर्स जैसे मैंने आपको बताया बांग्लादेश से भी बड़ा है। नाउ बात करते हैं Myanmar की राजधानी के बारे में जो आज के टाइम में है नायपीडाओ। नायपीडाओ एक मैं कहूँगा बहुत ही यूनिक सिटी है क्योंकि ये नेचुरली फॉर्म नहीं हुई थी, बहुत ही हिस्टोरिक, यहाँ पे कोई एविडेंस नहीं है कि लोग रहते हैं। ये बेसिकली एस्टैब्लिश की गई थी Myanmar के बीचों बीच, क्योंकि जो Myanmar की कोस्टल सिटीज़ थी इससे पहले, फॉर एग्जांपल रंगून या फिर यांगून जिसको वो कहते हैं, वहाँ पे काफ़ी बार साइक्लोन्स अटैक करते थे। तो बाद में उन्होंने काफ़ी एक सेंट्रल सिटी एस्टैब्लिश करी। इसकी कंस्ट्रक्शन स्टार्ट हो गई थी 2002 में और कंप्लीट हुई 2012 में। नायपीडाओ Myanmar की राजधानी है सिंस 2005। उससे पहले Myanmar की राजधानी थी यंगून, जिसको पहले रंगून भी कहते हैं। Now Myanmar की इकोनॉमी और इनके रिसोर्सेज की बात करते हैं।
देखिए, Myanmar में गवर्नमेंट कंप्लीट कंट्रोल रखती है इनके रिसोर्सेज का, और इवन तो Myanmar एक काफ़ी रिसोर्सफुल कंट्री है, इनकी ज़्यादातर आबादी आज भी पावर्टी में रहती है। इसका बहुत ही बड़ा रीज़न है मिलिट्री, जहाँ पर मिलिट्री सिविलियन हुकूमत पर काफ़ी हद तक हावी रहेगी तो ऑब्वियस सी बात है वहाँ पे पावर्टी होना है काफ़ी नेचुरल बात है। Myanmar में काफ़ी सारे प्रोडक्ट्स की इंडस्ट्री है, जैसे for example copper, tin, wood products, iron, cement, construction, pharmaceuticals, fertilizers, oil, natural gas, garments, jade, gems. मगर ऐसा नहीं है कि यहाँ पे एक बहुत ही बड़ा मैन्युफैक्चरिंग बेस है, जिस तरीके से आप कह सकते हैं थाईलैंड में है या फिर इंडोनेशिया में है। उस मामले में Myanmar काफ़ी हद तक पीछे रह गया। यहाँ पे कभी प्रॉपर लैंड रिफॉर्म्स या फिर लेबर रिफॉर्म्स नहीं हुए और इनका जो टैक्स सिस्टम है वो भी काफ़ी हद तक वीक है। अगर हम इकोनॉमी की बात करें तो नॉमिनल जीडीपी में Myanmar की इकोनॉमी बहुत छोटी है, करीब 70 बिलियन डॉलर्स की। जी हाँ, ये वर्ल्ड बैंक का डेटा है। इन पीपीपी टर्म्स आप अगर देखोगे परचेजिंग पावर पैरिटी के हिसाब से तो इसका साइज है 327 बिलियन डॉलर्स। Myanmar की जो करेंसी है इसका नाम है कियात। अगर आपके पास एक इंडियन रुपी है तो उसके एक्सचेंज में आपको मिलेंगे करीब 21 कियात। एक टाइम पे एक्सचेंज रेट थोड़ा बहुत मैं कहूँगा अच्छा था, 18 या 17 के आसपास इनका एक्सचेंज रेट था विद the Indian rupee, मगर अब इनकी जो करेंसी है काफ़ी हद तक पिट रही है और ये डिवैल्यू हो चुकी है। Now Myanmar में गवर्नमेंट किस टाइप की है? देखिए, Myanmar खुद को कहता है कि ये एक पार्लियामेंट्री रिपब्लिक है, मगर प्राइमरली जो पावर है यहाँ पे वो मिलिट्री होल्ड करती है। इवन जो इनका पार्लियामेंट है जिसको ये कहते हैं असेंबली ऑफ यूनियन, और इनकी भाषा में यहाँ पे इसको ये कहा जाता है, ये मैं प्रोनाउंस नहीं कर पाऊँगा, ये बाई कैमरल बॉडी है जहाँ पे आपको एक हाउस ऑफ रिप्रेजेंटेटिव्स मिलेगा, उसके अलावा हाउस ऑफ नेशनलिटीज़ भी मिलेगा। दोनों जगह आप अगर देखोगे तो वहाँ पे वोटर्स रिप्रेजेंटेटिव्स को इलेक्ट करते हैं थ्रू वोटिंग, मगर 25% सीट इनके दोनों हाउसेज में रिजर्व रहती है मिलिट्री के लिए। ये बहुत बड़ी बात है कि मिलिट्री का इतना इंटरवेंशन है कि इवन पार्लियामेंट में भी उनके लोग बैठते हैं। फाइनली यहाँ पे मैं मेंशन करना चाहूँगा इरावेडी रिवर के बारे में। ये Myanmar की लार्जेस्ट रिवर है और सबसे इंपॉर्टेंट कमर्शियल वाटरवे है। कुछ और जो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट इनकी रिवर्स हैं उनमें है कलादान नदी, जो इंडिया से भी बहती है और ऑफकोर्स Myanmar से भी बहती है। कलादान से रिलेटेड हमें काफ़ी इंपॉर्टेंट प्रोजेक्ट भी बना रहे हैं, Kaladan multi modal transit project. और यहाँ पे आप देखेंगे ये है इरावेडी और यहाँ पर है चिंडविन। तो ये दो बहुत ही इंपॉर्टेंट रिवर्स हैं ऑफ Myanmar. सो ये है एंड हमारी वीडियो का। उम्मीद करता हूँ यहाँ पे आपको कुछ जानने को मिला होगा। Thanks for listening and as always God bless you all.